सो नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप एंड्रॉयड मोबाइल यूज़ करते हैं और उसके अंदर आप जो है TM tunnel VPN जो है इस एप्लीकेशन का यूज़ करते हैं और जब भी आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं, स्टार्ट करते हैं, तो आपको यहाँ पर सिर्फ कनेक्टिंग दिखाता है, प्रॉपर तरीके से कनेक्ट नहीं हो पाता है, जिससे कि आप इसको यूज़ नहीं कर पाते हैं। सिर्फ आपको दिखाएगा यहाँ पर कनेक्टिंग, ओनली कनेक्टिंग आपको शो करेगा, फिर भी आप कनेक्ट नहीं हो पाएंगे। तो आज के वीडियो में आपको बताने वाला हूँ इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। तो इस वीडियो में एंड तक बने रहेगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए जान लेते हैं कैसे हमें कनेक्टिंग की प्रॉब्लम को सॉल्व करना और इसलिए हम कनेक्ट हो सकते हैं। तो इसके लिए आपको सिंपल सा काम करना है गाइज। सबसे पहले तो आपको चेक करना है आपका मोबाइल डाटा ऑन है या ऑफ है। जो आपका मोबाइल डाटा है उसका ऑन होना बहुत ज़रूरी है। जैसे आप अपने मोबाइल डाटा को ऑन कर लेंगे तो आप देखेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो सेटिंग में आइएगा, स्क्रॉल करिएगा नीचे की तरफ और यहाँ पर ऐप्स में आ जाना है। Then उसके बाद यहाँ पर मैनेज ऐप्स देखने को मिल रहा है, मैनेज ऐप्स पर क्लिक करिए। फिर उसके बाद सर्च बार है, सर्च बार में आपको उस एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। कर लेते हैं, ये आ चुकी है TM tunnel lite और इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद आपको नीचे की तरफ देखने को मिलेगा क्लियर डेटा। क्लियर डेटा पर आपको क्लिक कर देना है और नीचे इसका क्लियर कैच आपको कर देना होगा। याद रखिए आपको क्लियर डाटा नहीं, सिर्फ ओनली क्लियर कैच करना है। Then उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा रिस्ट्रिक्टेड डाटा यूजेस। अब इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। आपके ये दोनों अनसेलेक्टेड होंगे, वाईफाई मोबाइल डाटा, इन दोनों को सिलेक्ट करना और ओके कर देना है। अब आप देखिएगा कनेक्ट होके आप इजीली जो है कनेक्ट कर पाएंगे, आपको किसी भी तरह से कनेक्टिंग नहीं शो करेगा, कनेक्ट हो जाएंगे आप। अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है तो आप जो है एक बार अपने मोबाइल को रिस्टार्ट कर ले या फिर पावर ऑन ऑफ कर ले, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। सो गाइस बस आज के वीडियो में आपको यही बताना था। होप आपको वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you.